हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मिहिर सोनी और आज मैं आपको कराने वाला हूँ ss का chapter number one GSEB board का, जिसका नाम है हेरिटेज ऑफ इंडिया। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं कि इस चैप्टर में हमें क्या एक्सप्लेन किया है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें यहाँ पे एंशिएंट स्क्रिप्ट जिसका नाम है विष्णु पुराण, जो हमारे कल्चर की है, उसमें से दो लाइन यहाँ पे हमें बताइए। तो मैं सबसे पहले ये संस्कृत की दो लाइन आपके सामने रीड करूँगा और फिर इसका मीनिंग आपको मैं समझाऊंगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये लाइन है, उत्तरम यत् समुद्र हिमाद्रेश्चैव दक्षिण वर्षा तद भारत नाम भारती यत्र संसति। तो फ्रेंड्स इसका मतलब है कि हमारा जो भारत देश है वो यहाँ पे उत्तर यानी हिमालय से लेकर दक्षिण में यानी समुद्र तक। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं उत्तर में हिमालय और दक्षिण में समुद्र तक एक्सटेंडेड है, यानी सम, उत्तर हिमालय से और दक्षिण में समुद्र तक पूरा यहाँ से एक्सटेंडेड है, यानी ऊपर हिमालय है और भारत के निचले तल यानी दक्षिण में समुद्र है। फिर ईस्ट से वेस्ट, तो हमारा पूरा भारत उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम, पूरा भारत हमारा जो है वो पूरा कल्चर से भरा हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये दो लाइन में हमें ये समझाया गया है। आइए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट देखते हैं कि हमें नेक्स्ट क्या बताया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब नेक्स्ट हमें समझाया गया है कि भारत जो है उसको पहले अलग-अलग नाम से बुलाया जाता था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे भारत को पहले भारतवर्षा, भारत खंड, जम्बूद्वीप और आर्यव्रता के नाम से जाना जाता था। तो फ्रेंड्स ये सब रिजोल्यूशंस थे जिनके नाम से भारत जाना जाता था। फिर फ्रेंड्स हमें यहाँ पे बना बताया है कि our country gifted with natural boundary Himalaya in north and sea in the east west and south. फिर फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया है कि जो हमारा भारत देश है वो अच्छी बाउंड्रीज यानी जो भारत की सरहद है, सीमा है, वो भी बहुत अच्छी और सुंदर है, जहाँ पर उत्तरी तट पर हिमालय है और यहाँ पे ईस्ट वेस्ट और साउथ की साइड सी है यानी समुद्र है। तो फ्रेंड्स ये तीन लाइन में हमें यहाँ पर समझाया गया है। फिर फ्रेंड्स आइए चलिए आगे देखते हैं। From all over the world, different countries memorized by the Indian prosperity and came to trade, settle and mingle with Indian culture. तो फ्रेंड्स आगे हमें बताया है कि पहले के समय में बहुत सारी कंट्रियाँ से यानी डिफरेंट डिफरेंट कंट्री से लोग हमारे देश भारत आते थे, वो यहाँ पर ही बस जाते थे और हमारे कल्चर में वो सेटल हो जाते थे और फिर उनकी भी आगे से आगे पीढ़ी यहाँ पर ही रहने लगी और यहाँ पर ही उनकी, उनका पूरा जो परिवार था वो यहाँ पर ही बस गया, क्योंकि उनको हमारा इंडियन कल्चर इतना अच्छा लगा।
तो फ्रेंड्स ये यहाँ पे हमें समझाया है। आइए फ्रेंड्स आगे देखते हैं। आगे हमें बताया है due to mutual exchange many have been settled here in our culture. In this way our heritage is transferred from generation to generation and continuously progressing. तो फ्रेंड्स फिर यहाँ पे हमें बताया है कि जो लोग भारत आए दूसरी कंट्रियों से, तो आपको पता होगा कि हमारे पहले के ज़माने में जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने भारत पर राज किया। उससे पहले पोर्टुगल आए, फ्रेंच, डच, दूसरे दूसरे जाति पात के लोग भारत पर आए, उनमें वो लोग भारत में रहे और क्योंकि वो लोग भारत में रहे उनकी वजह से हमारे कल्चर में बहुत सारे म्यूचुअल चेंजेस हुए, यानी उन लोगों ने हमारे कल्चर को बदल दिया, उसमें कुछ नए नए बदलाव किए और ऐसे हमारा कल्चर जो है वो बहुत ही रिच बन गया और बहुत ही अच्छा बन गया, जो आज पूरे वर्ल्ड में, पूरे विश्व में भारत कल्चर का इतना अच्छा स्वर्ण हमारा पूरा भारत देश की इमेज है, छवि है पूरे हमारे भारत देश की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें ये समझाया है। आइए फ्रेंड्स आगे देखते हैं अब हमें आगे क्या बताया है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट टॉपिक आपका है इंडिया की लोकेशन, लोकेशन ऑफ इंडिया। आपने पढ़ा होगा कि भारत देश है जो दुनिया का सातवें स्थान पर सबसे बड़ा देश है। तो हमें यहाँ पर यही बताया गया है कि हमारा जो ये भारत देश है ये दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है। तो फ्रेंड्स यही हमारी लोकेशन थी। ऊपर जो है वो हिमालय है, ऊपर की साइड भारत में हिमालय आता है। फिर यहाँ पे ईस्ट वेस्ट और साउथ की तरफ जो है वो समुद्र है। यहाँ पे ये कश्मीर है तो यहाँ पर भी बर्फ़ का पूरा स्थान है। फिर यहाँ पे हिमालय है जो चीन की ओर है, यहाँ पे नेपाल है। और फ्रेंड्स हम भारत का नेपाल में जो माउंट एवरेस्ट है उसके बाद वो क्योंकि फर्स्ट सबसे बड़ा माउंट एवरेस्ट ही है, मतलब जो पहाड़ कहते हैं सबसे बड़ा पहाड़ माउंट एवरेस्ट है। दूसरा पहाड़ जो सबसे बड़ा है वो केटू, वो भारत में। तो सेकेंड लार्जेस्ट माउंटेन जो है वो भारत में है जिसका नाम केटू है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये लोकेशन ऑफ इंडिया में हमें ये समझाया गया है। आइए फ्रेंड्स आगे देखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमें आगे बताया कि भारत का रिच एंड वेराइड हेरिटेज। तो फ्रेंड्स हेरिटेज क्या है? हेरिटेज यानी वो चीज़ जो हमें हमारे पूर्वजों से मिली है, जो मैनमेड है, जो हमारे भारत की धरोहर है। और आज उसी धरोहर की वजह से आज हमारा भारत देश पूरे विश्व में जाना जाता है, क्योंकि हमारा भारत देश का हेरिटेज, हेरिटेज यानी जो जो हमारे पूर्वजों ने निर्माण किया था वो इतने अच्छे और बेस्ट क्वालिफाइड चीज़ों से हमारे हेरिटेज का निर्माण हुआ, जिसकी वजह से भारत देश पूरे दुनिया में जाना जाता है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर पढ़ेंगे रिच एंड वेराइट्स हेरिटेज। तो फ्रेंड्स पहले मैं आपको रीड करूँगा और फिर समझाऊँगा। In ancient population wise rich and varied heritage of our motherland has been bestowed rich and varied heritage to us as the world.
तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया है कि हमारे एंशिएंट पॉपुलेशन यानी हमारे पूर्वजों ने अपने हेरिटेज यानी हमारा जो आज उन्होंने जो निर्माण किया था वही आज हमारा हेरिटेज बना हुआ है, क्योंकि उन्होंने इतना अच्छा निर्माण किया, उसको इतनी अच्छी आकृतियों से बनाया, इसलिए आज हमारा पूरा भारत देश है वो इतनी अच्छा अच्छी कले कलाओं और सुंदर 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 चीज़ों और आकृतियों और बिल्डिंग्स जो कहते हैं उनकी वजह से आज पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में जाना जाता है। फिर फ्रेंड्स आगे हमें बताया Indian culture has been trade oriented and peace loving, Sat Chit and Anand are realise from Indian culture. तो फ्रेंड्स सत चित और आनंद का मतलब है पीस, शांति और आनंद यानी एंजॉयमेंट। यानी फ्रेंड्स आज जो हमारा भारत देश है वो सत चित और आनंद की वजह से पूरे विश्व में जाना जाता है। फिर फ्रेंड्स इसके आगे में बताया है beside this Indian culture prospered with mutual exchange of different culture of other country which came to India and settled here. Friends मैंने जैसा आपको आगे बताया कि दूसरे कंट्री से लोग आए, विदेशी लोग आए, वो यहाँ पर रह गए, फिर यहाँ पर ही बस गए और उन्होंने अपने हिसाब से हमारे भारत देश का जो कल्चर है, जो रहन सहन ढंग है भारत भारत देश के लोगों का, उस समय उन्होंने बदलाव किए जो आज हमारा भारत देश है उसी बदलाव पर चल रहा है आगे से आगे। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे हमें आगे बताया they have accepted the value of non violence and peace which have been adopted and admired. फिर फ्रेंड्स आगे हमने बताया कि आज तक भारत देश ने हमेशा नॉन वायलेंस यानी अहिंसा का ही मार्ग चुना है और फ्रेंड्स अहिंसा पर ही हमारा भारत देश टिका हुआ है। फ्रेंड्स गांधी जी का भी यही मार्ग था कि हमें हमेशा अहिंसा ही अपनानी चाहिए और फ्रेंड्स इसी इसी मार्ग की वजह से हमारे भारत देश ने आज़ादी पाई थी। तो फ्रेंड्स यही हमें यहाँ पर समझाया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, आइए अब नेक्स्ट हम देखते हैं। फिर फ्रेंड्स अब यहाँ पे हमें मीनिंग ऑफ कल्चर समझना है कि कल्चर क्या होता है। अभी तक मैंने आपको हेरिटेज समझा है। हेरिटेज यानी हमारे पूर्वजों की धरोहर जो हमें उनसे प्राप्त हुई है, जो उन्होंने निर्माण किया था उस टाइम, जो आज हमें हेरिटेज के रूप में हमें प्राप्त हुआ है। फिर फ्रेंड्स अब हम यहाँ पे समझेंगे मीनिंग ऑफ कल्चर कि कल्चर क्या होता है। तो फ्रेंड्स पहले मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ रीड करके। Culture means a way of life. It is made of changes that occur in public life, social rule and regulate different society. It can be said that culture is a total of habits, values and custom, tradition and idea leading human to highest level. तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इतना सारा आपको बोला, लेकिन आपको समझ में ना आया हो तो मैं आपको सिंपल वे में समझा देता हूँ। कल्चर जो हमें आज तक हमारे पिता, हमारे पिता, उनके पिता, दादा, परदादा, उन सबसे जो आज तक हमें गेन हुआ है, जो भी परंपरा, रीति रिवाज जो भी हम कहते हैं, हमारे त्यौहार, तीज, फिर जो भी फेस्टिवल्स हम मनाते आए हैं, ये सब हमारा कल्चर ही है। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आपको कुछ फ़ोटोज़ भी बताई है, जैसे यहाँ पे ये दुर्गा माता का, फिर फ्रेंड्स ये केरला में जो एक फेस्टिवल होता है वो, फिर फ्रेंड्स यहाँ पे ये गंगा घाट, फिर फ्रेंड्स यहाँ पे दूसरे दूसरे और टाइप्स के फेस्टिवल की भी मैंने आपको फ़ोटो डिस्प्ले की हैं। तो फ्रेंड्स ये सब क्या है, ये सब हमारे पिता फिर दादा ये सब की परंपरा है जो हम अभी तक फॉलो करते हैं और आगे हमारी जनरेशन ही आगे फॉलो करेगी और आगे से आगे ये पीढ़ी दर चलता ही रहेगा। तो फ्रेंड्स यह कल्चर का मतलब यही होता है, जो भी चीज़ हमने हमारे दादा यानी हमारे एंसेस्टर से सीखी है वो चीज़ हम फॉलो कर रहे हैं और आगे हमारे जो मतलब जनरेशन होगी वो फॉलो करेगी। तो फ्रेंड्स इसी का मतलब होता है कल्चर। और फ्रेंड्स यही कल्चर आगे भी सबको फॉलो करना है और अभी भी हम यही कल्चर फॉलो करते हैं। फ्रेंड्स कल्चर का मतलब वही चीज़ जो हम परंपरा, रीति रिवाज हम जो भी मानते हैं, हमारे त्यौहार, फेस्टिवल्स, वो सबको ही हम कल्चर कहते हैं। तो फ्रेंड्स ये था इंडिया का कल्चर कि इंडिया का कल्चर ऐसा होता है, यही हमारा भी कल्चर है। तो फ्रेंड्स आइए अब नेक्स्ट देखते हैं कि हमें नेक्स्ट क्या समझा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कल्चरल हेरिटेज ऑफ इंडिया, अभी हमने हमारा हेरिटेज मीनिंग समझा, अब यहाँ पे cultural heritage of India, India का कल्चरल हेरिटेज हम समझेंगे। Highest cultural heritage of India, heritage means a valuable gift from forefather to us. तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आपको बताया हमारे जो एंसेस्टर, हमारे पूर्वजों से जो गिफ्ट, जो परंपरा, जो रीति रिवाज हमें प्राप्त हुआ है, हमें मिला है, जो इतना मूल्यवान है जो हमें मिला है। और फ्रेंड्स हम बहुत ही गिफ्टेड हैं, हम बहुत ही मतलब कह सकते हैं कि लकी पर्सन है जो इंडिया में बॉर्न हुए हैं, जिनको इतने सारे कल्चर, धर्म, जाति पात ये सब मतलब देखने को, अच्छी तरीके से समझने को आया। हम इतने बहुत खुश नसीब हैं जो हमारा जन्म यहाँ पे भारत देश में हुआ और हमें इतनी सारी संस्कृति और अच्छी अच्छी चीज़ें हमारे भारत देश में से सीखने को आई। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया कि हमें बहुत ही गिफ्टेड हैं कि हमारे फोर फादर से जो हम प्राप्त हुआ है, हमारा कल्चर जो है, हमारी परंपरा जो भी सब होती है, वो यहाँ पे हमें बताइए कि वही हमारा कल्चरल हेरिटेज होता है। और यहाँ पे मैंने आपको कुछ फ़ोटो भी बताए, होली है जैसे फ्रेंड्स, फिर यहाँ पे ये सिख का त्यौहार लोहड़ी होता है, फिर फ्रेंड्स यहाँ पे गरबा होता है, गणेश चतुर्थी होता है, फिर घूमर जो राजस्थान का होता है। तो फ्रेंड्स ये सब कल्चरल हेरिटेज है, ये different different parts of India में ये सब सेलिब्रेट होते हैं। ये फ्रेंड्स कल्चरल मतलब कल्चर का मतलब क्या होता है, कल्चर का मतलब यही होता है जो भी परंपरा हमारे फोर फादर्स यानी हमारे एंसेस्टर, हमारे पूर्वजों से हमें मिली है और हम वही फॉलो कर रहे हैं, वही पाथ, वही वे को हम फॉलो कर कर आगे हमारी परंपरा को बढ़ा रहे हैं। यही परंपरा हमारी भी पीढ़ी आगे बढ़ाएगी, इसको ही हम कल्चरल हेरिटेज कहते हैं। तो फ्रेंड्स हम आगे इसको और सिंप्लीफाई करते हैं तो In Indian history is thousand of year old, मतलब हमारे जो भारत का इतिहास है वो हज़ारों साल पुराना है। हज़ारों साल यानी कितने आज तक पीढ़ियों से पीढ़ी हमारा कल्चर चलता हुआ आ रहा है और आगे कितनी हज़ारों पीढ़ियों तक हमारा ये कल्चर चलेगा, जिसका हमें यहाँ पर बताया गया है। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे हमें आगे बताया गया है in school, in school pledge हम बोलते हैं, हमारे स्कूल प्लेज में हम बोलते हैं we say in school pledge I love my country and I proud of its rich and varied heritage. तो फ्रेंड्स इसका मतलब यही है कि हम जो स्कूल में जब हम छोटे होते हैं तब बोलते हैं, और अभी भी हम बोलते ही होंगे स्कूल में कि मुझे मेरे भारत देश पर गर्व है और मैं उसके रिच एंड वेराइड हेरिटेज यानी उसके इतने अच्छे और अच्छे और मतलब बहुत बेस्ट कल्चर और हेरिटेज पर मुझे गर्व है। तो फ्रेंड्स इसका मतलब यही होता है कि हमारा कल्चर इतना अच्छा है कि उस पर हर एक हिंदुस्तानी, हर एक भारतीय को गर्व होना चाहिए। फिर फ्रेंड्स आगे हमें बताया है in this context is a precious gift from our motherland to the whole world about mysterious of human life divided our heritage into two division. फिर फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया है कि हमारे मदरलैंड यानी हमारे भारत देश में से हमें इतना अच्छा हेरिटेज मिला है, बहुत मिस्टीरियस चीज़ है भारत देश में, बहुत ऐसी ऐसी चीज़ हैं जो आज तक किसी ने खोज भी नहीं की होगी और आधे लोगों को अभी तक इस चीज़ों का पता ही नहीं होगा। बहुत सारे फ्रेंड्स ऐसे विदेशी हैं जिन्होंने यहाँ पर भारत देश में आए, उन्होंने संघर्ष किया, ऐसी ऐसी चीज़ें उन्होंने भारत देश में से प्राप्त की। फिर फ्रेंड्स वापस वो जब भारत देश से अपने देश गए, अपने वतन गए, तो इतने चमक गए फ्रेंड्स, इतने अमीर हो गए, इतने पैसे वाले हो गए। तो फ्रेंड्स इससे हमें यही बताया गया है कि हमारे भारत देश में ऐसी इतनी चीज़ें हैं जो अभी तक भारत वालों को भी अच्छे से नहीं पता है, जितने बाहर वाले लोगों को पता चल गया और वो आकर फ्रेंड्स यहाँ से वो सारी चीज़ें गेन करके चले गए। तो फ्रेंड्स यही हमें हमारा गॉड के लिए हमें थैंक्स करना चाहिए, हमें गॉड को धन्यवाद बोलना चाहिए कि हमारा जन्म हमारे भारत देश में हुआ, जिसके लिए हमें बहुत गर्व है। तो फ्रेंड्स यही कल्चरल हेरिटेज का मतलब था। और फ्रेंड्स अब हेरिटेज जो है वो आगे दो डिवीज़न में बढ़ता है। फ्रेंड्स अभी तक मैंने आपको यहाँ पे कल्चर समझाया, अब मैं आपको हेरिटेज समझाऊंगा। तो friends natural and cultural heritage, तो फ्रेंड्स कल्चरल नेचुरल हेरिटेज अलग होता है और कल्चरल हेरिटेज अलग होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हेरिटेज दो टाइप का है, एक नेचुरल हेरिटेज और एक cultural heritage. Friends natural heritage यानी वो जो मतलब प्राकृतिक का है, नेचर का बनाया हुआ है, जैसे हमारे रिवर, सीज, पॉन्ड, हिमालयास, फिर फ्रेंड्स प्लांट्स, एनिमल्स, जैसे फॉरेस्ट, फिर फॉरेस्ट में क्रीपर्स, फ्लावर्स, जैसे फ्लावर्स में बहुत सारे टाइप्स, मिनरल्स, वेजिटेबल्स, फिर फ्लावर्स में और देखें तो जैस्मिन, रोज़, रोज, लिली, सनफ्लावर, ये सब फ्रेंड्स अलग अलग टाइप्स है जो नेचर का निर्माण किया हुआ है। यहाँ पे उस टाइप का हेरिटेज है। तो फ्रेंड्स हमें दो टाइप के हेरिटेज बताएँ, एक नेचुरल हेरिटेज और एक कल्चरल हेरिटेज। नेचुरल हेरिटेज वो जो मैनमेड नहीं है, यानी मानव निर्मित नहीं है, वो अपने आप बना हुआ है, प्राकृतिक है। जैसे हमारे हिमालय हुए, फिर हमारी नदियाँ हुई, स्ट्रीम्स हुए, रिवर्स हुए, डेजर्ट्स हुए, तो ये सब क्या है फ्रेंड्स, ये सब मानव निर्मित नहीं है, ये अपने आप प्रकृति ने हमें बना कर दिया है, इसे ही हम नेचुरल हेरिटेज कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और फिर कल्चरल हेरिटेज होता है जो अलग होता है। कल्चरल हेरिटेज में फ्रेंड्स वो चीज़ें आती है जो मानव ने निर्माण किया है, मानव ने अपने आप बनाया है। फिर फ्रेंड्स उसमें आता है जैसे कि ताजमहल होता है फ्रेंड्स, कुतुब मीनार हुआ, ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो भारत के देश में भारत के लोगों ने पुराने ज़माने में बनाई, जो आज बहुत ही फेमस है, बहुत ही पॉपुलर चीज़ें हैं जो भारत में बनी हुई है, जो हमारे पूर्वजों ने बनाई, और उसी को फ्रेंड्स हम कल्चरल हेरिटेज कहते हैं। कल्चरल हेरिटेज वो जो हमारे एंसेस्टर, हमारे फोर फादर से हमें मिली है, उसको ही फ्रेंड्स हम कल्चरल हेरिटेज कहेंगे। तो फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया है कि the example of our close relation with nature are stories between human and nature, stories of tantra and Jataka tales of Buddhist religion. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया कि इसका एक एग्जाम्पल है जो तंत्र और जटाका टेल्स नाम की एक बुद्धिस्ट रिलीजन की एक किताब है, जिसमें इसका बहुत ही अच्छी तरीके से हमें समझाया गया है। फिर फ्रेंड्स और भी तरीके हम कल्चरल हेरिटेज देखें तो हमारा क्लासिकल डांस, फोक डांस, फिर सर्वल रागास, फिर फ्रेंड्स और ब्यूटीफुल अरेंजमेंट, आर्किटेक्चर, फिर friends similarly Ayurveda, Unani and nature care are also totally based on generally formed due to different shapes of the land remain with useful vegetation and server land. तो फ्रेंड्स आगे हमें बताया गया है कि भारत देश का आयुर्वेदा, यूनानी और फिर नेचर केयर जो आज कहीं पर भी प्रेजेंट नहीं है इस टाइम में, और कोई देश में अपना इतना अच्छा आयुर्वेद का ज्ञान जो भारत के लोगों के पास है और किसी भी देश के पास नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यही हमें समझा गया है कि नेचुरल हेरिटेज यानी जो, जो हमें प्राकृतिक से मिला है, नेचर से मिला है, और कल्चरल हेरिटेज यानी वो जो मानव ने खुद ने निर्माण किया है। तो फ्रेंड्स यही हमें यहाँ पे समझाया गया है। तो आइए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट समझते हैं कि नेक्स्ट हमें क्या समझाया है। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे कल्चरल हेरिटेज जो मैंने आपको यहाँ पे आगे समझाया था उसी का ही वापस थोड़ा और सिंप्लीफाई करके हमें बताया है। तो फ्रेंड्स मैं आपके सामने यहाँ पे बताऊंगा cultural heritage of India. India has gifted with a world diverse and rich heritage. Cultural heritage is an man made heritage whatever is received और created by human with his talent, wisdom, architectural heritage and skill is called cultural heritage. ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने आपको आगे कल्चर का समझाया था, अब ये कल्चर हेरिटेज है। तो फ्रेंड्स फिर कल्चर हेरिटेज यही होता है जो यहाँ पे हमने खुद ने बनाया है, जैसे कि ताजमहल हुआ, फिर फ्रेंड्स कुतुब मीनार हुआ, जैसे और भी बड़े बड़े रेड फोर्ट हुए, और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि चार मीनार हुआ। ये सब फ्रेंड्स मानव ने खुद ने बनाए, ह्यूमंस बीइंग ने खुद ने बनाए, इसलिए इसको कल्चरल हेरिटेज कहेंगे, जो हमारे फोर फादर हमारे एंसेस्टर से हमें प्राप्त हुआ है। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखते हैं starting from Aryan, Kshatrapa, Kushan, Huns, Persian, Turks, Arab, Mughal, Britishers, French etcetera, castes and tribes have come to India. Indian culture from the mutual exchange have been all this has become rich. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया है कि ये अलग-अलग तरह की ट्राइब्स हमें यहाँ पर बताई गई है और हमें बताया कि ये ट्राइब्स भारत में आए और इनकी वजह से हमारे भारत देश का जो कल्चर है उसमें म्यूचुअल एक्सचेंज हुए और हमारे भारत देश का जो कल्चर है वो और रिच और रिचर होता गया। और आज की स्टेज पर भी कल्चर है जो भारत का, पूरे विदेश से लोग यहाँ पर हमारे कल्चर को देखने आते हैं। मोस्टली पूरे कल्चरल जो प्लेसेस है हमारे भारत में, जैसे कि राजस्थान हुआ, गुजरात हुआ, राजस्थान में जैसलमेर, गुजरात में कच्छ, ऐसी सब प्लेसेस है। और फ्रेंड्स इंडिया में बहुत सारी ऐसी सब प्लेसेस हैं जहाँ पर पूरे वर्ल्ड से लोग आते हैं घूमने के लिए। तो यही था फ्रेंड्स हमारा कल्चरल हेरिटेज ऑफ इंडिया। तो आइए फ्रेंड्स अब देखते हैं नेक्स्ट हमें यहाँ पे क्या समझाया है। फिर फ्रेंड्स आपकी टेक्स्ट बुक में यहाँ पे बताया होगा कल्चरल हेरिटेज ऑफ गुजरात। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कल्चर हेरिटेज ऑफ गुजरात अब हमें यहाँ पर सीखना है। तो friends culture heritage of Gujarat में आता है Dholavira, the places of pilgrim victory of Vadnagar, stone inscription of Ashoka at Junagadh, sun temple of Modhera, gate of Champaner, Rudra Mahalaya, Viramgam, Jama Masjid, Jama Masjid of Ahmedabad, Jhulta Minar, shaking Minar. तो फ्रेंड्स ये सब यहाँ पर अलग-अलग टाइप्स की आपको कल्चरल की प्लेसेस बताई है, जिसमें से मैंने भी आपको एक कल्चरल की प्लेसेस बताई है। यहाँ पे ये सिद्दी सैयद जाली जो अहमदाबाद में सिचुएटेड है। तो फ्रेंड्स ये जाली की भी बहुत इंपॉर्टेंस है, ये जाली भी सिद्दी सैयद की जाली इसको कहते हैं, ये भी वर्ल्ड फेमस है फ्रेंड्स, और ऐसी आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगी। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पे अहमदाबाद में सिचुएटेड है। यही कल्चरल हेरिटेज ऑफ गुजरात में आपको ज़्यादा कुछ नहीं है, यहाँ पे आपको खाली अलग-अलग गुजरात में प्लेसेस हैं, वहाँ उनके नाम बताएं, आपको यही लर्न करके आपके एग्जाम में लिखना होगा, जिसमें से मैंने भी आपको एक कल्चरल हेरिटेज ऑफ गुजरात में अहमदाबाद की सिद्दी सैयद की जाली बताई है। तो आइए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमें क्या समझाया है।
तो फ्रेंड्स अब आपकी टेक्स्ट बुक में यहाँ पर ये फेयर्स यानी जो महोत्सव कहते हैं, जैसे कि फेयर्स, मेले जो कहते हैं, मेले होते हैं, उन सब के नाम आपको यहाँ पर बताएँ। तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे एक एक नाम बताऊंगा, फिर उनकी प्लेसेस के कहाँ कहाँ पर कौन से कौन से फेयर्स होते हैं और उनकी तिथि। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ये लर्न करनी बहुत ज़रूरी है। आपको करना खाली ये होगा, फेयर्स के नेम याद रखने हैं और प्लेस कहाँ पर वो होती है उनका वो प्लेसेस आपको खाली याद रखनी है कि कौन से कौन सी फेयर्स होती है और वो कहाँ कहाँ पर होती है, खाली वो आपको याद रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि तिथि, टाइम और फेयर आपको नहीं पूछेंगे, आपको खाली नेम पूछेंगे और उसके सामने फेयर्स बताएंगे, आपको खाली मैच द फॉलोइंग में ये पूछे जाएंगे और ये एमसीक्यू में भी और वन मार्क्स क्वेश्चन में ये पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले है मोढेरा फेयर, जो होती है मोढेरा, और मोढेरा सिचुएटेड है मेहसाणा में। और फ्रेंड्स इसकी तिथि होती है थर्ड वीक ऑफ जनवरी। ठीक है फ्रेंड्स, फिर सेकंड है बहुचरजी फेयर, जो बहुचरजी में होती है मेहसाणा में, चैत्र सुद पूनम को फ्रेंड्स ये फेयर होती है। फिर फ्रेंड्स थर्ड है शामलाजी ठाकुर जी फेयर। फिर ठीक है फ्रेंड्स, ये शामलाजी फेयर है, यहाँ शामलाजी मंदिर है, वहाँ पर ही होती है, शामलाजी मंदिर अरवल्ली में है। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी तिथि है कार्तिक सुद इलेवन टू पूनम। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे करके आपको ये फिफ्टीन सारी फेयर्स दी है, आपको ये लर्न करनी होगी। फे-, फेयर्स के नेम आपको लर्न करने हैं और कहाँ कहाँ पर ये फेयर्स होती है इसकी प्लेसेस आपको लर्न करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तीन से चार मार्क्स का एक मैच द फॉलोइंग ये आपको पूछते ही पूछना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे हम देखते हैं क्या हमें समझाया है। ठीक है फ्रेंड्स, अब टाइप्स ऑफ मतलब ट्राइब्स ऑफ पीपल जो हम इंडिया में आज तक आए और उनकी वजह से नेचुरल मतलब कहते हैं म्यूचुअल एक्सचेंज जो हम कह सकते हैं वो हमारे इंडिया में हुए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत सारे टाइप्स की ट्राइब्स हमारे इंडिया में आई और उनकी वजह से म्यूचुअल एक्सचेंज हुए जो हमारे भारत में हुए। तो फ्रेंड्स उसमें से एक टाइप है, ट्राइब है जिसका नाम है नेगोरिटो हब्सी। तो फ्रेंड्स हब्सी पीपल आपने सुना होगा, जो मतलब, अ, साउथ अफ्रीका के जैसे पीपल होते हैं, एकदम उनके स्किन का कलर ब्लैक होता है, उनके कर्ली हेयर्स होते हैं। तो फ्रेंड्स, अ, इनको नेगोरिटो हब्सी नाम से जाना जाता था उस टाइम। तो फ्रेंड्स इनके बारे में हमें यहाँ पे शॉर्ट में बताया गया है। फ्रेंड्स ये हर ट्राइब्स का आपको पूछते ही पूछना है बोर्ड्स की एग्जाम में, तो आप प्लीज़ फ्रेंड्स ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है जो भी मैं आपको नोट्स बता रहा हूँ और जो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो इसे आप प्लीज़ नोट डाउन कीजिए और इसको अच्छे से लर्न कर लीजिए।
तो फ्रेंड्स सबसे पहली जो ट्राइब है वो है नेगोरिटो हप्सी। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पे बताया है कि some historians believe that Negrito और Negros are the most ancient inhabitants of India. They came from Africa via Baluchistan to India. They were black having height four to five feet and curly hair. तो फ्रेंड्स यहाँ पे बताया है कि नेगोरिटो हप्सी पीपल है, यहाँ पे कुछ हिस्टोरियन का ऐसा बिलीव करना है कि ये नेग्रेट और नेग्रोस जो पीपल हैं ये भारत की सबसे पुरानी ट्राइब कह सकते हैं, सबसे पहली ट्राइब यही है। ये लोग अफ्रीका से आए थे बालूचा, बालूचिस्तान के रास्ते के थ्रू, यानी फ्रेंड्स ये भारत आए थे अफ्रीका से बालूचिस्तान होकर भारत ये लोग आए थे। ये लोग जनरली फोर टू फाइव फीट इनकी हाइट होती है और फ्रेंड्स इनके करली बाल होते हैं और इनका स्किन का कलर ब्लैक होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सबसे पहली टाइप थी जिनका नाम था नेगोरिटो हप्सी। ठीक है फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट टाइप ट्राइब जो है जिनका नाम है एस्ट्रोलॉइड, जिनको हम निषाद पीपल भी कहते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक है, यहाँ पे खाली निशा छप गया है, डी रह गया है। निषाद पीपल है इनका, निषाद पीपल है, इनको एस्ट्रोलॉइड्स कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम यहाँ, मैं आपको यहाँ पर पढ़ के बताऊंगा, फिर आगे आपको एक्सप्लेन करूंगा। Australoid Nishad people, people of this tribe came from South East Asia. Their physical feature were black skin with broad head, flat nose, shorter in height etcetera. तो फ्रेंड्स यहाँ पे बताया गया है कि ये पीपल जो है ये साउथ ईस्ट एशिया से आए हैं। इनका फिजिकल नेचर मतलब फिजिकल फीचर्स इनका है, ये ब्लैक स्किन होती है, इनका ब्रॉड हेड होता है और ये फ्लैट नोज होता है इनका। ठीक है फ्रेंड्स, कोई कोई लोग इनमें फेयर कलर के भी होते हैं जो थोड़े गोरे दिखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, फिर आगे हमें बताया है on to India them they are called Nishad people, इनको ही हम निषाद पीपल कहते हैं। तो origin of the tribe like Kol and Munda Khasi tribes of Assam, इनकी मतलब फ्रेंड्स ये ओरिजिन कह सकते हैं कि ये लोग कुछ कुछ पीपल जैसे कि ये दूसरे ट्राइब्स हमें बताइए Kol, Munda, Khasi tribes of Assam and the tribes of Nicobar in the simili the similarities of Australoid, यानी ऐसे लोगों जो आसाम में रहते हैं। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे निकोबार, ये सब फ्रेंड्स इनकी सिमिलरिटी है निषाद पीपल से। यहाँ पर हमें ये बताया है कि निषाद पीपल जो है इनकी सिमिलरिटी कैसी है फ्रेंड्स, तो आसाम में जो ये ट्राइब्स रहती है कॉल एंड मुंडा, खासी और जो फ्रेंड्स निकोबार आइलैंड यानी अंडमान निकोबार आइलैंड, तो ये सब की सिमिलरिटी ऐसी है जैसी ये एस्ट्रोलॉइड पीपल्स की है। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया their contribution in the development of the India culture and civilization of immense, they made clay utensils and wore cotton clothes. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया गया है कि इनका इंडियन कल्चरल सिविलाइजेशन में इनका बहुत ही योगदान रहा है। इन लोगों ने हमारे कल्चर में बहुत सारे म्यूचुअल एक्सचेंज लाए और फ्रेंड्स ये लोग क्ले के यूटेंसिल्स यूज़ करते थे और ये कॉटन क्लोथ्स पहनते थे। फ्रेंड्स मैंने आपको यहाँ पे इमेज भी बताई है, ऐसे लोग होते थे यहाँ पे एस्ट्रोलॉइड पीपल, जिनको हम निषाद पीपल कहते हैं। फ्रेंड्स आपका टेक्स्ट बुक में इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन है। और फ्रेंड्स सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात जो है वो कि आप हमेशा टेक्स्ट बुक को ही हर एक चीज़ के लिए रिफ़र करना। मैं आपको और कोई रेफरेंस बुक का नहीं कहूँगा, मैं यही कहूँगा कि आप हमेशा टेक्स्ट बुक को ही रिफ़र करना, क्योंकि बोर्ड्स में जो टेक्स्ट बुक में लिखा होगा वही आपको यूज़ करेंगे और उसी के बेसिस पर आपका पेपर चेक होता है। ठीक है फ्रेंड्स, आइए अब नेक्स्ट देखते हैं। तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट जो ट्राइब हमें बताइए जो है द्रविडियन, जिनको हम द्रविडियन पीपल कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन बताया है, तो मैं आपके सामने यहाँ पे पढ़ूँ पढ़ूंगा। Dravidian were considered to be the creator of Sindhu valley civilization of the Dravidian Mohenjodaro and the direct descent of stone art culture of the tribe which came from north survived with their language and culture features. Later on they were called as Dravidian. तो फ्रेंड्स ये लोग जो है, जिन लोगों ने मोहन जदा मोहनजोदारो के ये डिसेंट्स है, स्टोन कल्चर यानी स्टोन एज के ये लोग हैं, स्टोन एज पीपल के। फिर फ्रेंड्स ये सिंधु वैली सिविलाइजेशन के हैं। ये फ्रेंड्स इनको द्रविडियंस कहा जाता है क्योंकि ये नॉर्थ से में सर्वाइव होकर यहाँ पर भारत में आए, इसलिए इनको द्रविडियंस कहा गया है। Dravidian gives the concept of the mother as a goddess and father as a god, यानी द्रविडियन ने भारत के लोगों को यह सिखाया कि हमें माता को गॉडेस का नाम देना चाहिए और पिता को मतलब फादर यानी गॉड का नाम देना चाहिए। गॉडेस यानी माता और गॉड यानी father. So the thought of Parvat so the so the thought of Parvati and Shiva mother and father develop. फिर उन्होंने माता पार्वती और भगवान शिव जी को अपने माता और पिता के रूप में माना। फिर फ्रेंड्स आगे हमें बताया, moreover the tradition of worshipping nature is the gift of Dravidians. The tradition of worshipping with the dhoop, incense stick, deep lamp and aarti are considered the best best gift of the Dravidian beside the nature and animal worshipping etcetera. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया गया है ये जो द्रविडियन है इन्होंने धूप और फिर फ्रेंड्स इमेंस स्टिक यानी जो अगरबत्ती है उसका, फिर दिए का और आरती, जो हम आरती, पूजा, धूप, अगरबत्ती ये सब करते हैं, इन सब का इन्होंने हमें सिखाया, हमारे कल्चर में इन सबने डाला। फिर फ्रेंड्स आप देखते होंगे कि भारत के लोग हैं वो नेचर को भी बहुत पूजते हैं, यानी जो सी होती है उसको गंगा माता जैसे है, फिर फ्रेंड्स सूर्य को पानी चढ़ाते हैं, ऐसा सब फ्रेंड्स यहाँ पे भारत के लोग करते हैं। तो फ्रेंड्स ये सब भी इन्होंने ही सिखाया है कि इन्होंने फ्रेंड्स तो द्रविडियन पीपल ने ही ये सब भारत के कल्चर में डाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें ये टेक्स्ट बुक में आपके बताया है। फिर फ्रेंड्स आगे हम देख-, देखते हैं तो Their great feature of original deities of Dravidians have been accepted by Aryan and were re-established by them as a god of culture, peace of the time. Under the tremendous influence of North, Aryan culture was deeply internalized by Dravidian. Hence, the intercaste marriage took place. Dravidian had a matriarchal system of family. तो फ्रेंड्स यहाँ पे बताया गया है कि, कि, आ, कुछ टाइम बाद यहाँ पे जब आर्यंस जो दूसरी एक और ट्राइब्स थी वो आए, तब आर्यंस और जो द्रविडियंस थे इनके बीच में बहुत ही इन्फ्लुएंस यानी हमेशा इनके बीच में झगड़ा चलता रहता था और इसी वजह से एक ट्राइब्स को दूसरी जगह भारत के किसी और साइड में शिफ्ट होना पड़ा जो कि आर्यंस थे। आर्यन को भारत के दूसरे साइड में शिफ्ट होना पड़ा क्योंकि वो इतने इन्फ्लुएंस हो गए थे द्रविडियंस की वजह से। और फ्रेंड्स द्रविडियंस का एक और यहाँ पे बताया कि द्रविडियन का एक सिस्टम होता है जिसमें मार्टिकल सिस्टम ऑफ फैमिली, यानी इसमें होता यह है कि जो घर की लेडीज़ होती है वही घर की मालकिन होती है, वही घर को पूरा संभालती है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स द्रविडियन का ये नियम था, यह सिस्टम था। Dravidian progressed a lot of different handicrafts and art like building, boat, raft, weaving, spinning, dyeing, etcetera. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया गया है कि द्रविडियन जो पीपल हैं इन्होंने बहुत सारे आगे आगे प्रोसेस करके आगे से आगे, अ, नई नई चीज़ों की खोज की, फिर बोट्स, राफ्ट, वीविंग, स्पिनिंग ये सब चीज़ों भी, चीज़ें भी इन्होंने बनाई। फिर फ्रेंड्स आगे हमें बताया due to dominance of the Aryans they have shifted to South India and settled there. As a result today we can see the people of speaking Dravidian family languages like Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam etcetera. तो फ्रेंड्स द्रविडियंस वही पीपल है जो आज साउथ के इंडिया में बसते हैं, क्योंकि ये फ्रेंड्स पहले नॉर्थ में थे, आर्यंस के और इनके इन्फ्लुएंस की वजह से इनको नीचे साउथ की ओर शिफ्ट हो जाना पड़ा और आर्यंस रह गए नॉर्थ में। तो फ्रेंड्स क्योंकि ये नौ-, अ, साउथ में रहते हैं, इनकी अलग-अलग लैंग्वेजेस हैं जिनका नाम है तमिल, तेलुगु, कन्नड़ एंड मलयालम। तो फ्रेंड्स ये सब इनकी लैंग्वेजेस है, लैंग्वेजेस है जो ये बोलते हैं, जो हमें साउथ में जब हम जाते हैं तब ये सब हम वहाँ पर सुन सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था द्रविडियन पीपल। आइए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट हम समझते हैं।
फ्रेंड्स अब नेक्स्ट ट्राइब जो हमें बताई है वो है मंगोलाइड। फिर आइए फ्रेंड्स अब मंगोलाइड ट्राइब हम समझते हैं। Mongoloid they came to India from North China via Tibet and settle down as a North Assam, Sikkim, Bhutan, West Bengal etcetera. तो फ्रेंड्स मंगोलाइड वो ट्राइब है जो चाइना से होकर भारत में आई, नॉर्थ चाइना से होकर भारत में आई और फिर यहाँ पर भारत के चाइना के मतलब साउथ में जो चाइना के नीचे वाले हिस्से हैं जिनमें भूटान, आसाम, सिक्किम, वेस्ट बंगाल ये सब हिस्सों में ही भारत के ये सेटल हो गए। They gradually Indianised and themselves, ये यहाँ पर बस गए और अच्छी तरीके से अपने आप को भारतीय मानने लगे। Mongoloid people possess the physical characteristic like yellow complexion, fat face, chubby cheeks, almond shaped eyes, etcetera. Mongoloids were of yellow complexion and they were known as Kirat. तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब हमें इनका फिजिकल स्ट्रक्चर बताया है। ये लोग फेयर कलर होते हैं, इनका फेयर मतलब ये येलोइश पड़ते हैं, इनके मुंह होते हैं, इनका फेयर जो बॉडी कलर होता है वो येलोइश कलर का होता है। इनके चबी चीक्स होते हैं यानी बड़े बड़े इनके गाल होते हैं। और फिर फ्रेंड्स इनकी जो आंखें होती है वो आलमंड शेप्ड होती है, यानी इनकी छोटी छोटी आंखें होती है। इनकी हमारे जैसे यानी नॉर्मल इंडियंस की जैसे इनकी आंखें नहीं होती। आप कभी अगर आसाम, सिक्किम, मणिपुर वो साइड सब गए होंगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ के लोगों की आंखें ऐसी होती है। फ्रेंड्स अब हमें नेक्स्ट यहाँ पे जो ट्राइब्स बताई है जो अदर्स ट्राइब में आपके टेक्स्ट बुक में दिया है जिनकी नाम है अल्पाइन, दिनारिक एंड अर्मानॉइड। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब इनकी इन सब ट्राइब्स की भी हम स्टडी कर लेते हैं। These people are migrated from Central Asia. All these three tribes, these people considered have similarities. The origins of this tribe found in a large number in Gujarat, in Saurashtra, the people of India in Maharashtra, Bengal and Orissa, formerly known as Orissa, to India. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया गया कि जो ट्राइब सेंट्रल एशिया से होकर भारत में आई, इनकी सिमिलरिटीज़ थोड़ी बहुत जो गुजरात के लोग हैं, महाराष्ट्र के लोग हैं, फिर बंगाल और उड़ीसा से इनकी सिमिलरिटीज़ मिलती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इनके ज़्यादा बारे में हमें डिस्कस नहीं कर रहे हैं क्योंकि टेक्स्ट बुक में भी आपके इतना ही बताया है। तो फ्रेंड्स आइए अब नेक्स्ट हम समझते हैं। तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट ट्राइब जो है वो है आर्यंस। तो फ्रेंड्स आइए अब आर्यंस के बारे में हम समझते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया गया है Aryan in the ancient time and the area where they were densely populated was called Aryavarta. तो फ्रेंड्स यहाँ पे बताया गया है कि आर्यन भी एक बहुत पुरानी ट्राइब है और जहाँ पर ये आर्यंस रहते थे पुराने टाइम में उनको हम आर्यव्रता कह कहा करते थे, वहाँ पे जगह जहाँ पर ये लोग रहते थे।
The Aryans were the Nordic Aryans as seven rivers were flowing over there that region was named as Sapta Sindhu. तो फ्रेंड्स यहाँ पर जहाँ पर ये आर्यंस रहते थे, जहाँ पर सेवन रिवर्स एक साथ फ्लो होती थी, जहाँ पर आर्यंस रहते थे, इसलिए आर्यंस ने वो जगह का नाम दे दिया सप्त सिंधु। ठीक है फ्रेंड्स, आपको समझ आ गया होगा। In ancient time the population was concentrated in north west. तो फ्रेंड्स आर्यंस जो जिस टाइम आर्यंस रहते थे उस टाइम नॉर्थ वेस्ट यानी फ्रेंड्स नॉर्थ वेस्ट की साइड पॉपुलेशन बहुत ही ज़्यादा थी इनकी। वहाँ से लेकर the area of Aryavarta was extend up to Haridwar in the east, in south it spread up to Vindhyachal during the post of Vedic period. तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे हमें बताया गया है कि जिस टाइम आर्यंस रहते थे उस टाइम भारत के नॉर्थ वेस्ट यानी नॉर्थ के साइड वेस्ट में वहाँ से लेकर हरिद्वार तक और फिर फ्रेंड्स साउथ में विंध्याचल तक इनका पूरा एरिया था जहाँ पर आर्यंस रहते थे। फिर फ्रेंड्स हमें यहाँ पे बताया Aryans were nature lover, they loved and worship the trees, the rivers, the mountain, the sun, the wind and the rain. They had composed hymn ragas for praying to various natural elements. फिर फ्रेंड्स हमें यहाँ पे बताया गया है कि जो आर्यंस थे यहाँ पे ये नेचर लवर थे, इनको नेचर से बहुत प्यार होता था। ये लोग सन को, हवा को, फिर रेन को, फिर नदियों को, इन सबको ये पूजते थे। इन्होंने बहुत सारे के मंत्र जिनको रागास कहते हैं, इन लोगों ने वो सब भी डेवलप किए हैं। और फिर फ्रेंड्स यहाँ पे अलग-अलग तरह के ये प्रेइंग बनाते थे, प्रेयर्स बनाते थे, जिसमें ये नेचुरल एलिमेंट्स को ज़्यादा पूजते थे, यानी नेचर एलिमेंट को ज़्यादा इनका मान्यता, मान्यता थी जिसको ये नेचर में पूजते थे। फिर फ्रेंड्स आइए अब देखते हैं यहाँ पे आर्यंस की हमने पूरी ट्राइब्स पढ़ ली, अब नेक्स्ट ट्राइब कौन से है वो हम देखते हैं। फिर फ्रेंड्स अब यहाँ पे हमें ट्राइब्स का यहाँ पर हमारा ख़त्म होता है। अब हमें यहाँ पे प्रिजर्वेशन ऑफ हेरिटेज बताया कि अब हमें अपने हेरिटेज को कैसे प्रिजर्व करना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे preservation of heritage, each aspect of Indian heritage made an Indian eye catching picture and attractive. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया गया कि भारत में हर एक ऐसी चीज़ है जिसको हम अपनी आँखों में कैप्चर कर लेते हैं, अपने आँखों में उसको बसा लेते हैं। Heritage brought glory to the nation. हमारे हेरिटेज यानी हमारे पूर्वजों की धरोहर है जो हमारे पूर्वजों ने निरा-, निर्माण किया है, जिसका हमें यहाँ पर बताया गया है। फ्रेंड्स इसमें हमें नेचुरल हेरिटेज का नहीं बताया, इसमें हमारे कल्चरल हेरिटेज का ही हमें बताया गया है कि प्रिजर्वेशन ऑफ हेरिटेज हमें कैसे करना है।
फिर फ्रेंड्स यहाँ पे बताया गया है कि इसने हमारे नेचर में ग्लोरी ला दी है, यानी इसने हमारे नेचर को बहुत ही सुंदर बना दिया है। India attained a leading position in the world by keeping its heritage protected and preserved. तो फ्रेंड्स इसमें बताया है कि हमारे भारत देश में बहुत ही प्रोटेक्टेड है हेरिटेज और अच्छे से प्रिजर्व किया जाता है, उसकी अच्छे से देख रेख होती है। Thus, it is the primary and pious duty of every citizen of India to see that nobody harm the ancient memory and also to preserve the places having historical importance and values in our constitution. The fundamental duty of Indian citizen are mentioned, mentioned in Article 51A in that 6, 7 and 9 describe the following preservation of our cultural heritage. They are given below. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें बताया गया है कि हमारे देश में हर एक हेरिटेज को बहुत अच्छे से देख रेख होती है, उनकी देखभाल होती है, पर तो भी हर एक भारतीय नागरिक की ये जिम्मेदारी होती है कि वो अपने हेरिटेज को अच्छे से प्रिजर्व करे, किसी को भी उसको हार्म ना करने दे, किसी को भी उसको नुकसान नहीं होने दे और उसकी अच्छे से देख रेख करे, उसकी रक्षा करे। तो फ्रेंड्स यही था हमारे प्रिजर्वेशन ऑफ हेरिटेज में। और हमारे आर्टिकल 51 ए जिसमें सिक्स, सेवेंथ और नाइन्थ लाइन में ये सब का डिस्क्रिप्शन दिया है, ये आप अपनी टेक्स्ट बुक में अच्छी तरीके से देख सकते हैं, उसमें अच्छे से आपको समझाया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा chch1 आपने मैंने आपको अच्छे से कंप्लीट समझा दिया है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप प्लीज़ comment बॉक्स में comment कीजिए, और अगर आपको कोई और भी डाउट्स हो तो आप मेरी Instagram आईडी पर भी आकर मुझे पूछ सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
La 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 la.